बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं Master Jabir Bangash. लास्ट क्लास में मैंने आ, वीडियो जैसे ही बनाना चाहा, वो अचानक बारिश हो गई थी, तो इस वजह से मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पाया। तो सोचा कि घर से ही वीडियो बना लूँ ताकि आपको आ, आपको मिलता रहे ये वीडियोस जो है वो बीच में ज़्यादा ब्रेक ना आए। तो अभी तो क्लब जा रहे हैं। अच्छा <clears throat> चले। आ, मैंने दो वीडियो अपलोड करी। एक वीडियो तो आपकी पंचिंग वाली, ब्रीथिंग एक्सरसाइज वाली, और फिर उसके बाद जो है साइड एंड फ्रंट पंच और डबल पंच, ये तो मैंने अपलोड करी है। वो तो मुसलसल अभी मुझे काफ़ी कमेंट्स भी आ रहे हैं, काफ़ी मैसेजेस भी आ रहे हैं कि सर तीसरे पार्ट नंबर थ्री। अच्छा, पार्ट नंबर थ्री में क्या करना है आपने? हाँ, आपने ये करना है कि सेम उसी पोजीशन पे आपने पोजीशन लेनी है, जैसे कि आप ये पोजीशन ली है हमने, ठीक है। इस पोजीशन के साथ जैसे हम वन पंच करते थे, फिर टू पंच करते, फिर डबल पंच करते थे, ठीक है। अब आपने क्या करना है, एक स्टेप थोड़ा सा देखें, ये आपने पोजीशन लिया वन, एक स्टेप आगे लेना है 45 एंगल पे, और आगे पाँव के ऊपर वज़न होगा आपका। फिर आपने वन पंच, ये टू पंच ये करना है, फिर आपने बैक जाना है वन, फिर इसी तरह लेफ़्ट वन टू, फिर बैक वन टू वन टू। अच्छा, ये हो गया डबल पंच विद स्टेप, ठीक है। अब जब हम इसको टेस्ट लेंगे आपसे, तो वो इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा तो कोई पाँच मिनट के अंदर अंदर हम आपको देख लेंगे कि अब टेस्ट इसका कैसे होगा। तो आपने इसको फॉलो करना है। उसके बाद इसी तरह एक होता है शोडो सेक, वो भी सेम ऐसी ही है। ये मैं दो दो वीडियो इसलिए डाल रहा हूँ ताकि आप जल्द से जल्द जो है ना ये अगस्त के मिड में या फिर एंड तक आप ये मुकम्मल करो और मैं आपकी जो है मैं आपका टेस्ट ले लूँ। अब वही पोजीशन है, ठीक है, जैसे हमने स्टेप के साथ डबल पंच किया है, सेम यही वन, ये शॉट मारना है, यहाँ पे भी है और ये यहाँ पे भी मार सकते हैं, लगता बड़ा अच्छा है। वन, ये टू, फिर इसी तरह वन टू, फिर आगे जाना है वन, यू मारना है, you step आपका पोजीशन ऐसे होगी कि मतलब थोड़ा सा वेट डालना है, ये पोजीशन वन, ये चीज़ होना चाहिए आपके पैर ऊपर, आगे जो पैर आपका है उसके ऊपर वज़न हो। One back two three, पंच का ख्याल रखें और ये चैम्बर और ये वेट आपका नीचे होना चाहिए। दो चीज़ें आपको ये बता दी, इंशाल्लाह अगली वीडियो में दो चीज़ें आपको और बताता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।